दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं आप वीडियो को पूरा दिखे द्यास देखे इस में सारे क्लिए डिटेल बताने वाला हूं और इससे आपके डीजी की आवाज बहुत ही लंबी जाएगी वह बहुत ही सांदार आपका लॉंग थ्रो भी बेस कर जाएगा और ही आपको टॉप में और बेस में करना है चलते हैं वीडियो पे दोस्तों हопас की हमारी इस हेलफल प्र इडियो में आप लोग बहुत सौंगत है जो भी आप इसकीन पर देख रहे हैं आपको लोगत क्यूंस दिखाई दे रहा होगा तो इस पर आप देख रहा हैं कि यह हमारा सकते हैं थो यह दूंढ़ चैनल पर लगा पहलप चलाए नहीं मैं कलेका चारों सिंग्षकौन मुलूरै कर खने हैं जू सिल उसमूर्ण 8551134 सबस्कंधाबी हर ऋनिया थीए बौर्सेफ्रेतर नहीं हम जो कैसे कि सब्सक्राइब करने होद हैUS तो इसलिए मैं आपको वह चीज बताने वाला हूं को आप किस तरह से चीज़ें करेंगे तब आपको बहुती जानदार आपको बेस मिलेगा और आपका स्पीकर भी निकटेगा ना आपकी मशीन भी गरम होगी तो यह जो अगर कोई भाई हमारे गलती करते हैं तो उस गलती को आप देख लेना कि कहीं आप इस तरह से गलत तो नहीं चला रहे हैं तो इसमें कैसे बेस चला जाते हैं किस टाइब से कनेक्शन किया जाते हैं मैं सारी चीज उसमें आपको बताने बाला हूँ जैसे माले जी आप कोई डीजे चलाते हैं तो डीजे में आप जो यूज करते हैं वो आप सिंगल स्पीकर वाला बॉक्स से यूज करते हैं समें बलई बोक्स को जैसे हमानलीजी आपके पास यहंग आफाट हम के तो हम क्या करते हैं इन दॊनों बेस को हमने पैलल系 कर दियासरा का ने के वा당 आप इसको मसीन पे लगाते हैं तो मसीन पेन का लगाते इसपे आप देख रहे कि स्थाट्र यहां लगाएंगे तो आप चैनल भी लिखाए इस था आप चैनल इंदृ लिखाए तो चैनल इसको लगाएंगे इसका 4 आम बने गा तो जो हमारा मसीन है LX-32 फर बहुत अच्छा बेस चलता है कटता भी नहीं है तो इस पे आप चलाएंगे टौप चलाएंगे बेस चलेगे बहुत चलाएंगे चलेगा तो आपको हम मैं इस पे आपको तो 2 bass के अलावा 3 bass भी आप एक channel पर चला सकते हैं, तो 3 bass कैसे आपको लगाने हैं, वो मैं आपको बतावाँगा, वीडियो में तो वीडियो पर पूरे बने रही एंट तक वीडियो को देखिए, अच्छे से आपको चीज समझ में आ जाएगी, तो इस तरह से आप दो ब्यस इस पर लगा सकते हैं तो इस तरह के आप लस्पीकर वाले वाइट उट करेंगे तो इसका देह डाया है यानि एक चैनल पर 600 वात करह से लेन दुस्कमारा थो रहीं को आता है पर तो आसानी से हमारा यह अंडर लोड रहेगा तो दो एक चैनल पर और दो एक चैनल पर हम पूरा बना रही है मैं आपको पूरी चीजें से मैं डिसकस करने वाला हूं तो पहले आपने इस ट्राइस से दो दो भी इसको चलाना इस पर समझे लिया है इदि आप ऐसे चलाते हैं तो बेस्ट तरीका है आपका कोई दिक्कत वाली बात इसमें आपको आने वाली नहीं है क्योंकि यह अंडर लोड है और कनेक्शन पैर लोग में कनेक्शन करेगे इस दो दो बॉक्स इस पर आसानी से चला सकते हैं यानि चार वेस टूटल चला सकते हैं यदि आप डबल स्पीकर वाला वेस्ट चलाते हैं देखिए मालेजियिस आप तो धी यह होगा अवकी सिभी कमपणी का हो सकता है अपका लगांडिक चल सकते हैं और दूसरे score दूसरे चेनल ये करद बात तो इस तरह से हम हो सकता है और यद्सित कंद सह है है तब भी आप चला सकते हैं कोई भी दिक्कत नेगा चलेगा तो आप बिल्कुल चलेगा आप इस पर लगाके चला सकते हैं यदि आप ज्यादा बेस नहीं आपके पास नहीं लगाना है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं कि आपको पूरा लगाएगा आप 625 वाट का बेस अकीला बेस पर लगाके चला सकते हैं कोई दिखकत अ में आपको नहीं आएगी आप वह माते हैं कि जैसे आपके पास एक अब अब ऑज्चे कैंप आप दो नों बेस एक एक चैनल पर दो को नहीं चला सकते आपका एम्प्लिफार हीट होगा आपका बेस भी कट सकता है इसलिए इस चीज का आपको दिहां रखना होता है और ज्यादा आप इसको ओवर ड्राइब करेंगे तो यह आपका कट जाएगा स्पीकर और आपकी मसीन भी गर्म होगी तो इस है तो एक बेस और इसमें लगाना है माँञे लो एक बेस और आपने यह दिया दिया हुड़ा दो आपके पास तीन बेस हो गहाँ सकते हैं लेकिन हमको यह देखना पड़ेगा कि यह चैनल हमारा तीन बेस का लोड ले जागा बागी ओम मैचंग हो जाएगी मैचंग में आटोमेटिक आपको प्रोवाइड कराऊगा आटोमेटिक आपना ओम मैच कर लेता है ट्म से लेके एटोम तख तो जैसे मानके चलिए इसमें ऐट ओम का एसका भी एटोम याइड ओम चि तो इसमें तीनों जो हमारे बॉक्सवेकंग रूजकी आ गया है तो 2.6 impedance वाले speaker को भी हम वहीं पर लगा कर सकते हैं क्योंकि उसमें जो amplifier के पीछ दिया है देख लेजिए यहाँ पर लगा है 2-8 ohm यानि 2 ohm से लेकर के 8 ohm तक के speaker हमें इस पर लगा सकते हैं impedance वाले यानि इसके बीच का कितना भी impedance हो रहा हो तो आप इस पर मैच करके लगा सकते हैं बस यह दियान रखना है आपको 2 ohm से 8 ohm के बीच में ही हमारा impedance आए इससे नीचे नहीं आए और 8 ohm से जादा नहीं आए तो आप कोई भी speaker इस पर लगा कर चला सकते हैं तो इसमें यह आपको problem नहीं आने वाली है आप आसानी से इसको बहुत ही clear और सांदा तरीके से इसमें चला सकते हैं तो इस तरह से जो हम 3 box चलाते हैं जब हम यह 3 box चलाएंगे तो इसका लोड देहें कितना हो रहा है तो इसका 950 watt लोड हो रहा है तीनों speaker का 1950 watt लोड हो जाएगा आप इसको calculate करेंगे 650-650-650 तो 1950 watt लोड हो जाएगा तो 1950 watt जो लोड है यह हमारा LX 32 जो हमने use किया है यह हमारा एक चनल पर 1600 watt maximum load दे सकते हैं तो इससे आगे ले तो जाता है लोड लेकर देना नहीं चाहिए तो इस पर LX 32 जो पर 1600 से आगे लोड नहीं लेता है तो इसलिए LX 32 जो पर इसको हम तीन बॉक्स को नहीं चला सकते इसके लिए हमें LX 45 जो पर हम इसको चला सकते हैं क्योंकि यह हमारा बहुत ही सांदार रहा कोई दिका देना है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई जिन भाई होने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक्यू